हेलो एबरीवन विल्कम टू आवर यूटूब चानल आई होप आप वोक सब इस अच्छे होंगे और मैं आपको ऐड़ के एक नया टुटोरियल में बहुत कुछ बेसिक इनफरमेशन कमांड के बारे बताने वाला हूं यहम बेसिक कमांड को यूज करके आटो कैडमेशन कैसे करते है और उसके यूज को कैसे कहां पर कभी यूज करते है क्या कमांड है वन सा कमांड को इनेवल डिसेबल लगना चाहिए हमें यूज की कोडिंग तो इस वीडियो में मैं आपको उसको डीटेयल में बताने वाला आप देखोगे इस तरह का home आपको open होकर आएगा यहां पर जब आप AutoCAD open करोगे तो आपको starting में first of all किसी भी work से पहले आपको दो चीज कंपल सड़ी है करना वह है पहला है unit आपको unit set करना पड़ेगा तो यह unit set करने के लिए आपको UN type करना पड़ेगा command bar में UN for unit होता है आप इंटर करोगे आपको इस तरह का drawing unit का page खुल कर आएगा जहां पर आपको precision है और उसका unit है अप जिस फिल्म में work कर रहे हो जिस तरह का आप dimension use करोगे उसके according आप यहां पर unit set करोगे बिसकली मेरा यहां पर millimeter यूज है और मैं चाहता हूँ कि प्रिसेजन जो decimal बहल हुए मैं 0.00 करके और international प्लिक करोगे और okay करेंगे यहां पर हम यहां पर मेरा unit set हो चुका है आप यहां पर देख रहे हो कि unit आपको आता है limit limit set करने के लिए lim command है lim for limits आप okay करोगे okay करने के बाद कहाएगा इडिशेट मोड़ स्पेस लिमिट्स इस प्रिसफाइड लोवर लेफ कॉर्णर आपको इस स्पेसिफाइड करना है लोवर लेफ कॉर्णर हम यहां पर 0 then tab 0 क्लिक करेंगे फिर स्पेसिफाइड अपर राइट कॉर्णर यहां पर अपने लिमिट के एकॉर्डिंग यूज करोगे मैं यहां पर 200 इंटू 200 मैं क्लिक कर रहा हूं अब जेड क्लिक करूंगा फिर यह जुम हो चुका है मेरा अब जुम करने के बाद आप यहां पर देखोगे कि यह सारा कमांड है जो कि सारे का यूज है ट्रॉइंग करने के टाइम में ड्राफिटिंग के टाइम अगर यह सारे यूज मितलब है आपका on off नहीं रहेगा यह सारे यूज़ करते हैं हम लोग ड्रॉइंग के अनुसार तो यहां पर क्या है यह अबजेक्ट snap setting है यह सारे को आप all को one by one करके on कर लेना मैंने इसके रिगार्डिंग एक वीडियो भी डाल रखा हूं पहले यूटूब पर कि इसे हम कैसे यूज़ करते है किसका क्या यूज़ है कि यहां पर ड्रॉइंग के पहले आप सारे को on कर लेना उसके बाद यहां पर आप देखोगे कि स्नेपिंग रेफरेंस वह स्नेपिंग रेफरेंस के लिए है अभी यहां पर क्या है यह और थो ऑन हो गया और यह पोलर ऑन है दोनों बड़िया है यूज करते हैं यह जापर मुझे पर्पेंडिकुलर बेर लाइन ड्रो करना होता है इच अदर वहां पर ऑर्थो को ऑन कर जहां पर मुझे किसी पार्टिकुलर एंगल किसी खाज डिफाइन एंगल पर मुझे लाइन को ले जाकर रिपर्जन करना होता कि हाँ इसे यहां यूज करते हैं जैसे यहां पर 90 यहां पर यहां पर यहां पर देख रहे हैं यह हमारा टूल का मोडिफाई कमांड है यहां पर डामेंशन है तो मैं इससे पहले वीडियो में बता शुक्त काउं के टूल्स को कैसे यूज करते हैं आप ड्रॉइंग जिस तरह कर रहेगा आप उस तरह कर सकते ड्रॉइंग के नुसार चलिए मैं यहां पर छोटा सदम सिंपल से सिंपल एक ड्रॉइंग में लेकर आया हूं तो इस ड्रॉइंग को कैसे आटोकेड में लाइन को यूचर के बनाते हैं तो मैं आपको सिखाने वाला हूं तो फॉस्ट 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 जो यहां पर शाफ्ट है यहां पर इसका यहां पर इसके जो यह डिस्ट्रेंस है वह 10 mm हमारा है 10 है 15 है 15 है दें 12.5 है और इसके आर्क एडियस प्रोग्राम निकाले थे तो अभी तो हम आटोकेड में इसका ड्रॉइंग करना है तो द्रॉइंग आए करते हैं फॉस्ट फॉल इसे बनाने के लिए बहुत सरा तरीका है आप अपने इनुसार यूज करके बना सकते हो अभी क्या है इसे मैं हाफ बनाकर मिर्ण कर दूगा आए फॉस्ट फॉल हम हाप पर ही बड़ करते हैं तो एक सबसे पहले मुझे यहां पर लाइन में जाके और यहां पर लोड़ पर किलिक करेंगे यहां से हम सेंटर को ओके करके यह हमारा सेंटर हो चुका है सो डिटल में जाएंगे तो वन एम एम का फैक्टर है इस तरह का करेंगे और यहां से लाइन को किलिक करेंगे जादा तो चाहिए नहीं तो मैं इस तरह सिंपल करता हूं आप देखोगे कि इसका गैप इसमें नहीं है देखो एक इस ने ने तो हो रहा है तो सिंपल यह आप इस पर किलिक करो और सब्सक्राइब आप चेंज कर दो पाइंट टू वाइंट तू अब दखो किस तरह यह है इसका मैं इसमाय डाइमेंस निकालता हूं अब मुझे यहां पर क्याना कि यह बनाना है प्रोफाइल मुझे फॉर्स्ट यहां पर थर्टी कहां फिफ्टिन करेंगे दें टेन आएंगे फिर हम यहां से यूज करके बनाएंगे चलिए आप मैं सिंपल यह इसको ज्यादा लेंदी नहीं करूंगा इस वीडियो को मैं सिंपल इससे बना देता हूं तो आए आते होटो केट में लाइन किलिक करेंगे तो संटर लाइन है हमारा कंटिनू लाइन पर किलिक करेंगे यहां से इस तरह 30 डिवाइड तो मतलब 15 हो गया है मैं यहां से यहां 10 है 10 है ओके आई यह देखे रुआएंगे और यह तो डैमेंस से वह 15 है तो 15-30 तो फाइव फाइव 2.5 उससे मुझे लेंदी हो जागा दुआएंगे मेरा हम सिंपल यहां से इसे फिर पेंडे को लागे किलिक करते हैं किलिक करेंगे फिर इसका मौ उफसेट लेकर भी बना सकते हैं तो उफसेट कमान को यूज करते हैं यहां पर और ऑफसेट चाहिए तो हम 15 किलिक करेंगे अब यहां से लिक करेंगे और यहां से लाइन करेंगे और मुझे यहां से इस तरह ड्रै करते हुए क्याना कि मुझे वहां पर देखो तो इसका जो 25 का हाफ जो भी होगा 25 का हाफ तो यहां से ड्रै करो 25 डिवाइड टू वह उतना एम डिस्टेंस को यहां से इसके रेफरेंस से उतना को आफसेट ले रहा है मतलब यह छोड़के यहां से ड्रोना सुरू हो रहा है आप इसे म अब आपके लिए दो लाइन को इंटर सेखना जरूरी होता है फिर यहां पर देखोगे किस तरह का यहां पर है तो आई हम लोग लैंटो करते हैं वाजो वर्टिकल लाइन है इसकी जो हमारा हाइट है यह विसकली हमारा यहां पर कितना है 15 है तो 15 का हाफ 7.5 है तो आइए 7.5 का दो लाइन हम लोग यहां पर लेते हैं जो कि दिस्टेंस 15 है तो यहां से हम एक लाइन लेंगे और इस तरह 15 मतलब 15 यहां पर यह आपसेट लेकर ड्रोव होगा और 15 डिवाइड टू मतलब 7.5 हो गया ड्रोव हमारा फिर इसका हम आपसेट लेंगे ओपर आपसेट अब दिखूए और आपसेट है मुझे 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 वहां पर 12.5 चाहिए तो 12.5 क्लिक करेंगे और इस लाइन को इस तरह सिंप्ली क्लिक करेंगे और गया 12.5 यह हमारा भी यहां पर स्मॉल पर रहा है तो हम जेमेटरी कंस्ट्रॉक्शन नाइन लिए इस तरह करेंगे और इस तरह करेंगे तो मुझे मैं कमांड बताने के लिए इतना सारा कुछ कर रहा हूं वरना इसे भी सिंपल मैं बना सकता है तो बहुत नहीं था यह तो मुझे मैं एक्क्रिवेट करेंगे मिल कमांड को अब आप कि लेक्ट ऑबजेक्ट जो मुझे मिरर करना है मुझे करनें उसे सारे को इसे empley करके आब लाइट क्लिक करेंगे लर्ड लाइट क्लिक करने के बाद कहए आपसी फ़श्ट प्वाइंट और मिर्र लाइन यहां से करेंगे अब दखो गें किस तरह में इस ड्रॉइंग को अटोग्ए में कर दो लाइट को अभी में तो फली में रहा कम्ट्रिट नहीं हुआ है रेडियस देना है तो आप ड्राइंग में देखा किस तरह यहां पर 7.5 mm का रेडियस दे रखाया है तो आइए इसे हम प्रवाइट करते हैं वाकी मेरा इसके जो है वह फुली डिफाइन हो जाएगा मतलब प्रिड हो जाएगा तो लाइन है पुरी लाइन है सेरखल है तो यहां पर ऑफ़ ऑं में आप स्टार्टीन्ट इन डेडियस कि लिक्क करोगे कि int क्लिक कर रहा हूं और इसके जो मिड है उस पच्छक हां अचुका अब दखोगे ? उसका एक गफ्य तो आपने देखा कि किस तरह वह ने से ड्राइंग को और टोचेड में ड्रॉइंग कि उद्धस से बनाया है जो कम बैसिकली मेरा मकसद यह था कि इसमें क्या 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 क्मांड यूज होता है बनाने में क्या क्या सिंपल्स मेथद यूज कर सकते हैं लोग बनाने में उसका यूज करके हम लोग यहां पर इससे बनाए है तो आफसेट का यूज किये है मिर्या यूज किये तो आप स्मार्ट डामसन में जाओगे आप इसका डामसन भी यहां से चेक कर सकते हों देखो अभी आप जो चाहो उसे डीफाइन रामसर पर सकते हों स्मार्ट डामसन मुझे बोलते बोलते आज़ाद पड़ चुका है सौरी डुबक्ता अगर जाएंगे हम यहां पर हमने इसे डीफाइन किया और बच किया मेरा यहां पर आर्ग बच गया है पार देखो कि अब तो कुछ समझाना नहीं बचा आप देख सकते हो इसका गैब बच गया है स्मार्ट डामसन में जाओगे इस तरह 10 सब्सक्राइब निकाल सकते हैं अरे यहां यह तो है एंगल ने चाहिए और यहां पर अगैन यह बच गया हमारा तुबल पॉइंट फाइब के आप देख रहें कि हमने ड्रॉइंग की असरा ड्रॉइंग फिर बना जा हूं यह आपको समझाने का में लिए था कि कैसे बनाते हैं बहुत सारा कमांड यूज होता है वाईश में जितना आपके पास स्किल्स है उसे यूज करके आप ड्रॉइंग बना सकते हो कि स्किल्स सी बेस सॉफ्वेयर है जितना नोलेज रखोगे उतना आप चल्दी बना पाऊगे इस में किसी तरह का ड्रॉइंग और ना फिट देखें ओं तो कि यहां पर यह भी निकाल सकते हैं और टायटल ब्लॉग मना करके इसमें निकाल सकते हैं लेकिन बशी कलिया को मैं ने गयां था में वे जिभा तो मैं आश्य करता हों कि आपको यह वीडियो काफी समझ में आओक आऊगा आपको यह लिए हिलफुल है तो आ आप वीडियो को देखे और इंज्वाइब करें और चैनल को सब्सक्राइब पर नहीं है तो